पी का मतलब पार्किंग, आर आर का मतलब साइड ग्लास को सेट करने के बाद फिर सीट बेल्ट लगाना, सीट बेल्ट लगाने के बाद फिर गाड़ी स्टार्ट करना।
मैं यहाँ से लेफ़्ट ले रहा हूँ हाईवे के लिए। इस हाईवे का सौ की स्पीड लिमिट है।
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी हाँ बहुत अच्छा हूं। चलिए आज के दिन की शुरुआत करते हैं। आज मैं इस मैटर पे बात करने वाला हूं, सऊदी अरबिया के अंदर ऑटोमेटिक कार चलाना सीखें बहुत ही आसान तरीके से। इंडिया के अंदर आप कितना भी पुराना ड्राइवर हो, अगर आप सऊदी अरब में आते हो तो थोड़ा बहुत तो भाई कंफ्यूज हो ही जाओगे, क्योंकि यहाँ के गाड़ी का जो स्टीयरिंग होता है वो लेफ़्ट साइड होता है और यहाँ के गाड़ी का जो गियर होता है, कुछ गाड़ियों का गियर स्टीयरिंग के साथ होता है, कुछ का नीचे होता है। तो आने के बाद कंफ्यूजन हो जाता है। बहुत सारी यहाँ पे चेंजिंग है गाड़ियों में, इंडिया के गाड़ियों में, यहाँ के गाड़ियों में बहुत सारा चेंजिंग है। आने के बाद थोड़ा बहुत तो दिक्कत होता है। अगर आप हमारी ये वीडियो को देखते हैं तो आप लोगों को बहुत सारा हेल्प मिलेगा और आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। तो आप लोग मेरे साथ लाइन पे बने रहिए, मैं आप लोगों को आगे दिखाता हूँ इस गाड़ी में लाइव बिल्कुल। और सबसे ज़्यादा सऊदी अरब के अंदर गाड़ी चलता है यहाँ पे जीएमसी, जीएमसी फॉर्चूनर। ज़्यादातर आप जिस घर में भी काम करने के लिए आते हो या अच्छे लेवल पे आते हो या अच्छी कंपनी में या किसी घर में आते हो तो आपको यही बड़ी गाड़ी मिलेगा, जीएमसी मिलेगा, इनोवा मिलेगा या फॉर्चूनर मिलेगा। तो इन गाड़ियों का जो सिस्टम होता है ज़्यादातर एक जैसे ही सिस्टम होता है। मैं आपको इन गाड़ियों में बिल्कुल ड्राइव करके दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप पूरा क्लियर। आप लोग मेरे साथ लाइन पे बने रहिए, इस वीडियो को आप पूरा देखिए। अगर आप मेरी वीडियो को पूरा देखेंगे तो ही आपको समझ में आएगा, अगर आप स्किप कर देंगे तो आप पूरा देख नहीं पाओगे और पूरा आप समझ नहीं पाओगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखें, पूरा देखेंगे आप तो ही आप लोगों को जानकारी पूरा मिलेगा।
ये गाड़ी है जीएमसी, इसमें हम आपको AUTOMATIC CAR चलाना सिखाएंगे। आप लोग मेरे साथ लाइन पे बने रहिए।
हाँ जी दोस्तों, गाड़ी में इस वक्त हम बैठ चुके हैं। बैठने के बाद हम सबसे पहला काम करेंगे सीट को एडजस्ट करना। बिल्कुल हम सीट को एडजस्ट कर लिया। सीट को एडजस्ट करने के बाद हम जो बीच वाला ग्लास होता है हम इसे एडजस्ट करेंगे। बीच वाले ग्लास को हमें अभी एडजस्ट करना है, मुझे जितने पे रखना है ग्लास को, क्योंकि बाद में मैडम या कोई सर पीछे बैठ जाता है या कफिल तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है, फिर इस मिरर को छू नहीं सकते।
इस मिरर को सेट करना, फिर साइड ग्लास को सेट करना है। साइड ग्लास को सेट करने के बाद फिर सीट बेल्ट लगाना, सीट बेल्ट लगाने के बाद फिर गाड़ी स्टार्ट करना है। गाड़ी स्टार्ट करके उसके बाद चल देना। किस हिसाब से चलना है, गाड़ी में किस तरह से गियर डाला जाता है, सऊदी अरब के अंदर की गाड़ियों में और इंडिया की गाड़ियों में डिफरेंस होता है। एक तो इंडिया में राइट हैंड ड्राइविंग होता है, सऊदी अरब के अंदर लेफ्ट हैंड ड्राइविंग होता है। और लेफ्ट हैंड और राइट हैंड में बहुत डिफरेंस होता है, क्योंकि जो इंडिकेटर का इशारा होता है यहाँ पे, ये भी लेफ्ट साइड होता है और इंडिया में राइट साइड होता है। तो मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि इस वक्त मिरर को कैसे सेट किया जाता है और इसके अंदर गियर कैसा है और किस तरह से गियर डालना है और किस तरह से स्टार्ट करना है।
ये पूरा एसी का फंक्शन है, ये ब्लॉर का है, इसको हम ऑन करेंगे, ये बीच में ये एसी का है, ये एसी बंद हो गया, इसको दोबारा चलाएंगे, ये एसी चालू हो गया। ये तो आप लोगों को मालूम ही है पूरा एडजस्टिंग का, क्योंकि इंडिया की गाड़ी में भी बिल्कुल सेम टू सेम होता है। ये एफएम का, क्योंकि इस पर इस इसको अगर मैं ऑन करता हूँ तो ये यहाँ का चैनल आ जाता है, अपना इंडिया का चैनल तो आता नहीं है जो हमें अच्छा लगे। अगर मुझे खुद सुनना हो तो ये ऑक्स लीड अपना फ़ोन से निकाल के सुन लेते हैं। ये मोबाइल नेविगेशन चलाने के लिए स्टैंड है, इस स्टैंड पे फ़ोन को रख करके नेविगेशन यूज करते हैं। पहले हम इसका स्विच काटेंगे। स्विच काटने के बाद अगर मुझे राइट का मिरर को सेट करना है तो इस बटन को हम राइट दबाएंगे। राइट दबाने के बाद ये सामने मिरर है, राइट दबाने के बाद ये जो गोल चक्कर गोल चक्री टाइप में है, ये ऊपर नीचे लेफ्ट राइट का है ये पूरा ऑप्शन। अगर मैं इसे दबाता हूँ तो मेरा शीशा बाहर की तरफ जाएगा, इसको दबाता हूँ तो अंदर की तरफ आएगा। तो ये आप जब गाड़ी में बैठेंगे तो आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। मैं अभी सिर्फ ऑप्शन आप लोगों को दिखा रहा हूँ। अब मुझे लेफ़्ट का शीशा सेट करना है, अब इसको दबाना है। दबाने के बाद ये देखो ये पूरा मिरर चल रहा है और मैं इधर की तरफ दबाऊंगा तो ये मिरर वापस आ रहा है। उसके बाद गाड़ी में बीच में गियर होता है और इसमें बीच में गियर नहीं है, इसमें हैंड गियर है, ये हाथ में ये गियर है और ये सामने गियर का पूरा लेवल दिया हुआ है कि पी, पी का मतलब पार्किंग, आर, आर का मतलब रिवर्स, एन, एन का मतलब न्यूट्रल, डी, डी का मतलब ड्राइव, एम, एम का मतलब होता है मीडियम। ये मीडियम स्पीड में चलता है, इस पर फास्ट स्पीड इस पर नहीं चल पाएगा। अगर आपको फास्ट चलाना है तो आपको डी पे ही करके रखना पड़ेगा। वैसे एम का उतना प्रयोग नहीं होता, ना के बराबर प्रयोग होता है, डी का ज़्यादा प्रयोग होता है। अब गियर डालने की बात है तो अब मैं चाबी ऑन कर दिया हूँ। चाबी ऑन करने के बाद इस वक्त पी पे है। अब मैं गाड़ी स्टार्ट करूँगा पी पे। पी मतलब पार्किंग। ये मेरा गाड़ी स्टार्ट हो गया। गाड़ी स्टार्ट होने के बाद इसको, ये जो हैंडल है, ये लीवर है, इस लीवर को ऊपर की तरफ खींचना, ऊपर, ये ऐसे। इस हैंडल को जब हम ऊपर की तरफ खींचेंगे तो ये सामने देखिए ये रिवर्स पे आ गया, उसके बाद न्यू न्यूट्रल पे आ गया, डी ये ड्राइव पे आ गया। ये ऊपर खींच रखा हूँ, अब इसको वापस छेड़ छोड़ दूंगा। छोड़ने के बाद ये देखिए नीचे हैंड ब्रेक है, हैंड ब्रेक लगा हुआ, इसको दोबारा दबाएंगे, ये वापस आ गया। वापस आने के बाद अब हम फिर चल देंगे। बिल्कुल ये मेरी गाड़ी चल चुकी है। अब मुझे जिधर भी मुड़ना है, चाहे लेफ्ट मुड़ना हो या राइट मुड़ना हो, इंडिकेटर लाजिम है। सबसे पहले इंडिकेटर, इंडिकेटर देना ज़रूरी है। यहाँ से राइट जाना है, राइट जाना है तो इंडिकेटर डालेंगे हम। इंडिकेटर इसी साइड है, इंडिकेटर डालेंगे। डालने के बाद हम इधर से राइट मुड़ गए। बिल्कुल अभी सीधा चल रहे हैं। गाड़ी चलाते हुए खास करके इन बातों पे ध्यान देना है। इंडिकेटर, इंडिकेटर लाजिम है, चाहे आप लेफ्ट जाएं या राइट जाएं, इंडिकेटर ज़रूर देना है। बगैर इंडिकेटर का आप गाड़ी नहीं मोड़ सकते हैं। मैं इस वक्त रेड लाइट पे खड़ा हूँ। ये सामने जो गाड़ियाँ हैं, इनसे मुझे 50 मीटर की दूरी पे गाड़ी रोकना होता है। ये रेड लाइट है, दिरब रोड हाईवे का रेड लाइट है। यहाँ से हम लेफ्ट जाएंगे। याद में यहाँ पे बस डिपो का काम चल रहा है राइट साइड में। यहाँ एक नया डिपो बनने वाला है बस के लिए। आज का मेरा वीडियो यही था कि AUTOMATIC CAR चलाना सीखें और AUTOMATIC CAR कैसे चलाया जाता है सऊदी अरब के अंदर, क्योंकि इंडिया के अंदर और सऊदी अरब के अंदर डिफरेंस तो होता है कि आपने वीडियो में देखा ही होगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा और मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें ताकि आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। और जो भाई आना चाहते हैं या जो आ रहे हैं, जो आपके यार दोस्त हैं, उन्हें भी ये वीडियो देखने के बाद उसे कुछ ज़्यादा हेल्प मिले। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।